How to stop auto updates in mobile and laptop. So इस मेथड एंड प्रोसेस को किस तरीके से अप्लाई करना है और अपने मोबाइल में जो Auto Update का जो ऑप्शन है अपने मोबाइल एंड Laptop में किस तरीके से स्टॉप करना है। वेल बेसिकली यहाँ पर जो है हमारे मोबाइल में जो हैंग के चांसेस है, रैम के जो फुल होने के जो चांसेस है वो इस सेटिंग्स की वजह से होते हैं। Because हमारे मोबाइल और हमारे Laptop में ऐसी सेटिंग्स होती है अपने एंड्रॉयड के सिस्टम में जिससे वो ऑटोमेटिकली बेसिस पे एज ए डिफ़ॉल्ट बेसिस पे Auto Update ऑप्शन पे सेट होता है, जिसकी वजह से मोबाइल और Laptop में जो एप्लीकेशंस होते हैं वो ऑटोमेटिकली बेसिस पे अपडेट होते रहते हैं विदाउट अपने परमिशन के बेसिस पे। तो इससे प्रॉब्लम ये होता है कि जितना ज़्यादा एप्लीकेशन यहाँ पर अपडेट होगा मोबाइल एंड Laptop में, उतना ज़्यादा मोबाइल का जो रैम है या Laptop का जो रैम है वो यहाँ पर फुल होना स्टार्ट हो जाएगा। आई मीन उसका कैपेसिटी फुल होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इससे प्रॉब्लम ये होता है कि रैम जो होता है वो मोबाइल हो या Laptop, रैम ये उस डिवाइस का एक इंपॉर्टेंट हार्ट बीट होता है जिस पे अगर इफ़ेक्ट पड़ गया तो इससे मोबाइल या Laptop के ओवरऑल परफॉर्मेंस पर इसका इम्पैक्ट पड़ता है। बिकॉज़ रैम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो जितना ज़्यादा वो फ्री रहेगा उतना ज़्यादा मोबाइल या Laptop एकदम फ्री होगा और एकदम फास्टर वे में परफॉर्म करेगा। तो यहाँ पर आपको अपने मोबाइल या Laptop में जो Auto Update का ऑप्शन है उसे किस तरीके से स्टॉप करना है, तो पहले मैं आपको मोबाइल में बता रहा हूँ। ये जो मेथड मैं आपको बता रहा हूँ ये आपको 2020 और 2021 दोनों में ये वर्कआउट होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अपने मोबाइल में जो Auto Update का ऑप्शन है वो किस तरीके से स्टॉप करना है, तो मोबाइल में Auto Update का ऑप्शन ऑफ करने के लिए आपको यहाँ पर एक ही एप्लीकेशन है जहाँ पर विजिट करना है और वो है Google Play Store. Because Google Play Store ये है जिसकी वजह से जो एप्लीकेशन है वो ऑटोमेटिकली बेसिस पे अपडेट होती है हमारे मोबाइल में। तो इसके लिए आपको डायरेक्टली जाना अपने प्ले स्टोर पे फ्रॉम here, and then उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है एंड प्ले स्टोर के सेटिंग्स में विजिट करना है। अब यहाँ पर तीन सेटिंग्स है जिसमें आपको चेंजेस करना है। First app download preference, second auto update apps and third auto play videos. तो ये तीन सेटिंग्स आपको चेंज करना है। तो फर्स्ट है ऐप डाउनलोड प्रेफरेंस, तो ये यहाँ पर सेट होता है डिफ़ॉल्ट बेसिस पे ओवर एनी नेटवर्क पे, जिसे आपको चेक करके यहाँ पर directly ask me every time पे क्लिक कर देना है। सेकंड Auto Update apps, तो ये भी ओवर एनी नेटवर्क पे सेट होता है, जिसे आपको चेंज करके डोंट Auto Update apps पे क्लिक कर देना है। देन उसके बाद ऑटो प्ले वीडियो, अगर आप चाहो तो इसके भी इस वाले ऑप्शन पे सेट कर सकते हैं, अदरवाइज़ चाहो तो आप ये वाले इस वाले ऑप्शन पे, इसे मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, तो इसे आप डायरेक्टली इस वाले ऑप्शन पे सेट कर दीजिए। तो ये सारा सेटिंग्स आपको अप्लाई करना है। इससे अप्लाई करने के बाद आपके मोबाइल में जो Auto Update का जो ऑप्शन है वो स्टॉप हो जाएगा। तो ये सिंपल सा तरीका है।
अब बारी है, इसको मैं साइड में रखता हूँ कि अपने Laptop में Auto Update का जो ऑप्शन है उसे किस तरीके से स्टॉप करना है। यहाँ पर Laptop में जो हैंग का जो प्रॉब्लम है, Laptop में जो स्पीड अप का प्रॉब्लम है, वो उस वो प्रॉब्लम से एक ही वजह से होता है कि आपका रैम यहाँ पर उसका कैपेसिटी इनफ हो चुका है, जिसकी वजह से यहाँ पर आपके लैम के यानी कि Laptop के ओवरऑल परफॉर्मेंस पर उसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। तो यहाँ पर आपको अपने Laptop में Auto Update का जो ऑप्शन है, जो विंडोज़ का जो अपडेट के ऑप्शंस आते हैं, ऑटोमेटिकली बेसिस पे विंडोज़ अपडेट हो जाता है, ऑटोमेटिकली बेसिस पे एप्लीकेशन अपडेट हो जाता है, तो उससे भी आप इजीली स्टॉप कर सकते हैं। How, let me show you. So now अभी अपने Laptop में Auto Update का ऑप्शन स्टॉप करने के लिए आपको यहाँ पे डाउन साइड में जाना है सर्च में, और यहाँ पर आपको टाइप करना है सर्विसेज। सो, यहाँ पर आपको सर्च करना है सर्विसेज, और यहाँ पर आप सर्विस के सेटिंग में विजिट कर पाएंगे। डायरेक्टली आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक नया विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको कहीं पर भी आइकन पे ऐसा क्लिक करना है लाइक this, और अपने कंप्यूटर Laptop में डब्लू कीवर्ड टाइप करना है। जैसे आप डब्लू कीवर्ड टाइप करेंगे आप डायरेक्टली डब्लू के अल्फ़ाबेट्स में विजिट कर पाएंगे। अब यहाँ पर आपको सर्च करना है Windows update. So let me search it, Windows update. As you can see ये रहा विंडोज़ अपडेट। तो इस पे जाना है, माउस पे राइट क्लिक करना है और आपको प्रॉपर्टीज़ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा स्टार्टअप टाइप का, तो ये यहाँ पर ऑटोमेटिकली बेसिस पे अपडेट होता है। तो ये ऑटोमेटिकली बेसिस पे अपडेट रहता है, इसलिए तो यहाँ पर ये ऑटोमेटिक बेसिस पे सेट होता है, जिसकी वजह से आपका विंडो यहाँ पर अपडेट होता है। तो इसे आपको चेंज करके डायरेक्टली या तो डिसेबल कर देना है या तो मैनुअली बेस पे सेट कर देना है। अगर आप मैनुअली बेस पे सेट करेंगे तो जब भी अपडेट होगा तो आप जाके मैनुअली बेसिस पे उस पर अपडेट कर सकते हैं। बट अगर आप ऑटोमेटिक पे सेट करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली बेसिस पे जब भी अपडेट आएगा विंडोज़ का तो ऑटोमेटिकली बेसिस पे अपडेट हो जाएगा। लेकिन अगर आप इसको यहाँ से डिसेबल्ड कर देंगे तो कोई भी आपको विंडोज़ का अपडेट नहीं आएगा। I mean यहाँ पे विंडोज़ का जो अपडेट है वो स्टॉप्ड हो जाएगा। Then उसके बाद एंड then उसके बाद यहाँ पर आपको अप्लाई का ऑप्शन आ जाएगा। डायरेक्टली आपको यहाँ से अप्लाई कर देना है एंड ओके पे क्लिक कर देना है। तो उसके बाद आपका जो विंडोज़ का जो अपडेट है वो यहाँ पर डिसेबल्ड आ जाएगा। अब उसके बाद जब भी आपको विंडोज़ का कोई भी अपडेट होगा तो वो यहाँ पर अपडेट नहीं होगा और इसके बाद यहाँ पर आपका जो विंडोज़ का अपडेट स्टॉप्ड हो जाएगा। तो बस इसी तरीके से आपको अपने मोबाइल में आप जो अपना Auto Update का ऑप्शन स्टॉप करना है और अपने Laptop में Auto Update का ऑप्शन स्टॉप करना है। So this will help you in 2020 and 2021.